कल लीज को खत्म कर दूंगा मैं, क्लास रहेगी सुबह नौ से। हाँ मैं अभी बता दूंगा टाइम, सात बजे इतनी जल्दी भी नहीं, आठ नौ बजे या फिर ग्यारह बारह बजे रखूँगा। बजे ऑलरेडी बजे ऑलरेडी है क्लास है क्लास। तो अभी की क्लास ना बस मैं क्वेश्चन एक करवाने के लिए मैंने लिया है क्योंकि बच्चों के पेपर ही चल रहे हैं तो उसमें कुछ कर नहीं सकते। चलिए तो एक क्वेश्चन करते हैं, आपके बुक का ही क्वेश्चन है सारा। बुक कौन सा है आपका? जे आर मोंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आगे पीछे हो सकता है, इनफैक्ट मैंने इलस्ट्रेशन भी चेंज नहीं किया इसमें, आप देखोगे तो ये रहा क्वेश्चन, पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है, प्रिपेयर इनकम एंड एक्सपेंडिचर, जो लास्ट क्लास में हमने फॉर्मेट किया था कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर कैसे बनता है, ये बनाना है। और साथ के साथ कहता है ईयर एंडेड सत्रह के लिए एंड बैलेंस शीट ऑल्सो, आपको बैलेंस शीट भी बनाना है। और कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है, और ये जो इंफॉर्मेशन गिवन है ना, ये होता है हमारा रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, यानी कितना पैसा आया, ये रिसिप्ट है और ये पेमेंट है, और किस किस बात के मैंने पैसे दिए। कहता है the college had the owing assets, ये एक्सेट्रा बाद में पढ़ेंगे। तो हमेशा एक चीज याद रखना, जो यहाँ पे दिखा रखा है ना रिसिप्ट साइड में, तो दो ही चीजें हो सकती हैं यहाँ पे, या तो आपका हो सकता है ये इनकम होगा क्योंकि रिसीव करोगे तो इनकम ही करोगे, या हो सकता है लाइबिलिटी होगा। जैसे आप डोनेशन रिसीव कर रहे हो तो रिसिप्ट में ही आएगा ना, अगर आपका जनरल डोनेशन है तो इनकम हो जाएगा, लेकिन अगर डोनेशन फॉर बिल्डिंग हुआ तो वो इनकम नहीं होगा, वो क्या हो जाएगा, लाइबिलिटी। यानी इस साइड में जब भी कुछ चीजें देखोगे तो दो ही चीजें देखने को मिलेगा, या तो इनकम या फिर लाइबिलिटी। अब पेमेंट साइड की बात करें तो पेमेंट साइड में बात करें दो चीजें होगा, या तो खर्चा होगा वो या फिर एसेट होगा। सर खर्चा तो समझ में आ गया, पेमेंट करेंगे, एसेट्स कैसे, बिल्डिंग खरीद लिया, पेमेंट ही करोगे ना। जैसे यहाँ पे आप देखोगे भी, कुछ आपको एसेट्स में अगर दिखाना चाहूं, साइंस इक्विपमेंट है, इक्विपमेंट क्या होता है, एसेट्स होता है, तो पेमेंट किया है आपने तो एसेट्स। यानी इस साइड में आपको दो चीजें देखने को मिलेगा, इनकम या लाइबिलिटी, और इस साइड में एक्सपेंस या फिर एसेट्स। दूसरा जो बैलेंस ऊपरी ओपनिंग होता है वो इस साइड ही मिलता है ओपनिंग, और जो क्लोजिंग बैलेंस होता है आपको देखने को इसी साइड मिलता है, बट समहाउ ये हमारा हमेशा एसेट्स ही रहेगा, चाहे ओपनिंग हो चाहे क्लोजिंग हो, ठीक है। तो ये हमें रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट दे रखा है। एक बार बुक के अंदर भी चेक कर लेना क्या यहाँ बैलेंस सीडी दे रखा था या मेरे से मिसिंग हो गया, आपकी किताब में क्वेश्चन होगा।
बताइए। हाँ सेम ही है। चलिए फिर, यानी यहाँ बैलेंस शीट ही नहीं है तो नीचे दे दिया होगा इसने कहीं। तो दो चीजें बनानी है बेसिकली यहाँ पे, बैलेंस शीट और इनकम एंड एक्सपेंडिचर। तो यहाँ पे मैं ऐसा करता हूँ कि आपके लिए यहाँ पे पहले मैंने जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाया, तो एक पेज पे चाहिए मुझे, हालांकि चलो कोई नहीं, करते हैं मैनेज। ये बन गया इनकम एंड एक्सपेंडिचर। और ना हम बैलेंस शीट ऐसा करेंगे ना, अगले पेज पे बना लेंगे। बस आप ध्यान रखना कि जो मैं बोल रहा हूँ कोऑर्डिनेट करते रहना, ठीक है। और भाई पेपर के अंदर ना npo मत छोड़ के जाना। मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं, बहुत सारे बच्चों का कहीं ना कहीं बहुत सारे बच्चों ने ये अजम्पशन भी ले लिया होगा कि फाइनल अकाउंट और npo में चॉइस आएगा। इस गलतफहमी में बिल्कुल भी मत जाना। कई बार मैं खुद बोल रहा हूँ कि पास्ट एक्सपीरियंस बोलूँ तो मैं भी एज अ बोलूंगा कि भैया फाइनल और npo में चॉइस आता है, लेकिन कई बार अगर देखा है कि फाइनल अकाउंट नहीं पूछा गया, npo आ गया। और अभी जो उन्होंने पेपर दिया होगा उसमें भी बच्चे कह रहे थे सर इन npo के क्वेश्चंस आए थे, कौन से वाले थे अभी जो इंटरनल थे। तो एग्जामिनर कई बार जो फोकस करता है ना पेपर बनाने पे, तो वो अगर एग्जामिनर चेंज होता है, देखो पुराना एग्जामिनर चला आता है, अगर मुझे ना दस साल का, अगर मुझे सपोज करो दस साल का मुझे एक्सपीरियंस, पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है, मैं अकाउंट्स पढ़ा रहा हूँ तो मैं पढ़ाता रहूंगा, क्लास में जाना है, पेन पकड़ना है, पढ़ाना है। अब मेरी जगह पे कोई और आएगा, मैंने किसी को खड़ा किया कि अब तुम्हें पढ़ाना है, मैं पढ़ाना छोड़ रहा हूं, तो वो सबसे पहले ढूंढेगा कि मुझे इनसे बेहतर पढ़ाना है, माइंड में आएगा कि इनसे बेटर करना है, कुछ ऐसा करना है जो इन्होंने नहीं किया। सिर्फ दो से तीन साल रहता है ये जुनून, उसके बाद वो भी फिर कॉमन लाइन अप पे आ जाएंगे, कितना बेहतर कर सकते हैं, दो तीन साल चेंज अप करेंगे। तो अगर कोई नया एग्जामिनर आएगा तो वो दस साल के पेपर को पहले खंगालेगा कि जो पुराना एग्जामिनर था वो क्या दे रहा था, वो मैं नहीं पूछूंगा अब मैं। और बच्चों का प्रोविजन कहाँ चला जाता है कि बच्चों का सर दस साल का पेपर आया था अब भी ऐसा ही आएगा। तो वो अगर देख लिया न, क्योंकि जो कॉर्पोरेट अकाउंट है आपका सेकंड सेमेस्टर में आता है कॉर्पोरेट अकाउंट, उसके अंदर एग्जामिनर का प्रोस्पेक्टिव बिल्कुल चेंज हो चुका है। उन्होंने पिछले दस साल बुक वुक से कहीं से पेपर नहीं दिया, बिल्कुल आउटस्टैंडिंग पेपर बना दिया था उन्होंने। तो यहाँ पे भी अगर उनका सिनेरियो को एग्जामिनर चेंज हुआ हो तो डेफिनेटली फाइनल अकाउंट नहीं देगा वो, और वहां पे बच्चों को दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए npo छोड़ के नहीं जाना, npo आपको करके जाना है डेफिनेटली। कल वाली क्लास के अंदर हम लीज को खत्म कर लेंगे, कल मैं लीज के लिए स्पेशल क्लास रखूंगा। आज मैं कुछ क्वेश्चंस करा रहा हूं और साथ के साथ चलिए हम अगले पेज पे अगर चलें तो अगले पेज पे अगर मैं जाता हूं यहां से, ठीक है, मैं बैलेंस शीट बना लेता हूं। सर बैलेंस शीट की मजे की बात बताऊं ना, तो बिजनेस बिना कैपिटल का हो नहीं सकता ना। सेम यहाँ पे आपको ना बिना कैपिटल की चीजें दिखेगी तो आपको कैपिटल वाली चीजें बनानी पड़ेगी। यानी आपको यहाँ पे कैपिटल, मैं सीधी बात बोलूँ तो निकालना पड़ेगा। और ये चीज ना आपके लिए बिल्कुल भी नई नहीं है। हाँ, ब्रांच अकाउंट तो एकदम न्यू था आपके लिए, लेकिन इसे नया नहीं बोल सकते। यहां लिखते हैं हम लाइबिलिटी और एसेट, और जो साइंस साइड के बच्चे हैं उनके लिए बहुत नई चीज है ये, उनको प्रॉब्लम होती है थोड़ी, या आर्ट्स के स्टूडेंट होंगे तो। बहुत जल्दी प्लान कर रहा हूं कि मैं b.com का सिलेबस ना आर्ट्स और साइंस का अलग तरीके से ही लॉन्च करूं, क्योंकि उसमें बच्चे बहुत इनिशियल होते हैं। तो मैं इसको नाम दे रहा हूं ओपनिंग बैलेंस शीट, ठीक है, ओपनिंग बैलेंस शीट, और इसको नाम दे रहा हूं मैं क्लोजिंग बैलेंस शीट। दो बैलेंस शीट हो गया, ठीक है। अब सर ओपनिंग में क्या जाएगा, क्लोजिंग में क्या जाएगा, एक बार क्लियरिटी दे देता हूं। जैसे सब्सक्रिप्शन है, अगर मैंने बोला सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग, मान लेते हैं मैं 2010, 2011 और 2012 ले लूं, हम काम इस साल के लिए कर रहे हैं। अगर मैं सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग इस साल का बताऊं और इस साल का भी बता दूं, तो ये 2010 पिछला साल है, तो सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग सबसे पहले होता क्या है, तो ये वाला जो सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग है इस वाले बैलेंस शीट में चला जाएगा, और ये वाला जो आउटस्टैंडिंग है इस वाले बैलेंस शीट में चला जाएगा। और एसेट्स होता है तो कहाँ चला जाएगा, एसेट साइड और एसेट साइड, समझ रहे हो। ऐसा ही मैं बोल दूं सब्सक्रिप्शन एडवांस, मैंने सब्सक्रिप्शन एडवांस यहां भी दे दिया और यहां भी दे दिया, तो सर सब्सक्रिप्शन एडवांस होता क्या है आपका, लाइबिलिटी, तो ये वाला चले जाएगा ओपनिंग में और ये वाला चला जाएगा क्लोजिंग में। तो ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस शीट के जहां जहां से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वहीं पे भेज देंगे हम। सर इस अकाउंट को बनाने का सिर्फ और सिर्फ वन एंड वन पर्पस होता है आपको कैपिटल निकालना। सर कैपिटल क्यों निकालेंगे, ताकि यहां पे आप कैपिटल लिख सको, ताकि यहां पे आप कैपिटल फंड लिख सको, ठीक है ना। अगर आपको कैपिटल फंड देता है, नो नीड टू प्रिपेयर, आपको ओपनिंग बैलेंस शीट बनाने की जरूरत नहीं है अनटिल अनलेस क्वेश्चन ने डिमांड ना किया हो। अगर क्वेश्चन ने डिमांड नहीं किया तो आपको जरूरत ही नहीं है।
चलिए सर क्वेश्चन को धीरे धीरे पढ़ेंगे और आराम से करने वाले हैं। सबसे पहले देता है एक अप्रैल 2016 का ये कैश का बैलेंस है, तो दैट इज एसेट्स, तो हमें एक अप्रैल 2016 के कैश के बैलेंस में लिखना पड़ेगा। और ये वाला जो मैंने बनाया है वो है इनकम एंड एक्सपेंडिचर, और ये साइड हमारा क्या होगा, एक्सपेंस, और ये साइड क्या होगा, इनकम। कई बार बच्चे एग्जाम में गलती करते हैं कि पहले इनकम है इधर इनकम लिख देते हैं, बाद में पता चलता है उन्हें। तो जब कभी कंफ्यूज हो जाओ तो समझना पी एंड एल ही बना रहे हैं। तो सबसे पहले ये जो बैलेंस दिया है इसने, आप ध्यान दीजिए ये क्या है सर? सर ये है ओपनिंग बैलेंस। ओपनिंग बैलेंस का मतलब एसेट्स, कौन सा एसेट्स, ओपनिंग, तो यहाँ पे लिख देंगे कैश का बैलेंस। कितने रुपए का है कैश का बैलेंस सर? बीस हजार सात सौ, बीस हजार सात सौ। क्लियर? चलिए सर आगे देखते हैं। आगे कहता है पोस्टेज स्टैंप डेट दे दिया इसने, तो हमेशा याद रखिएगा जब डेट दे देना तो वैसे तो यहाँ पे डेट का काम नहीं है, बट डेट दे दिया है तो ओपनिंग होगा या जब मर्जी खर्चा किया तब मानेंगे। तो पोस्टेज है, पोस्टेज के ऊपर कई बार एडजस्टमेंट बन जाता है। अगर एडजस्टमेंट में ध्यान रखिएगा, पोस्टेज हो चाहे एनी काइंड ऑफ मेडिसिन हो, उसके ऊपर हमें अकाउंट बनाना पड़ जाता है। अगर यहाँ पे भी दे रखा हो और साथ में यहाँ पे आपको ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस में से कोई एक या दोनों देखने को मिल जाए, तो यहाँ ढूंढते हैं क्या पोस्टेज का कुछ बात कर रहा है ये, ये यहाँ पे कोई भी पोस्टेज की बातें नहीं करी है, तो सिंपल सा इस पोस्टेज का ऐसा कोई रोल नहीं है। हम सिंपल इनकम है ये पोस्टेज स्टैम्प, एक बार चेक करो इनकम में दे रखा है खर्चे में दे रखा है, आपके पास किताब हो तो चेक करिए। नहीं आंसर नहीं, क्वेश्चन में कहाँ है, क्वेश्चन में यहीं पे, ठीक है, है या नहीं है, है ना। तो चलिए इसका मतलब सर ये रिसिप्ट एंड पेमेंट नहीं है फिर, that is not receipt and payment, ठीक है। तो पोस्टेज का ओपनिंग बैलेंस दे दिया, तो ओपनिंग बैलेंस शीट में ले जाएंगे और ओपनिंग बैलेंस शीट के कहाँ पे लिख देंगे, एसेट साइड में। तो चलिए ओपनिंग बैलेंस शीट के एसेट साइड में लिख देते हैं पोस्टेज। ये स्टॉक है पोस्टेज का, कितने रुपए था हमारा, दो सौ रुपए, ठीक है। आगे आ जाते हैं ट्यूशन फीस, इनकम का जरिया है ट्यूशन फीस, तो इनकम में आ जाएगा, तो बाय ट्यूशन फीस ये है हमारा फिफ्टी नाइन थाउजेंड। इसके बाद फाइन, ये भी मेरा इनकम है, तो बाय फाइन, और फाइन कितने का है, हजार रुपए, जो बच्चों से वसूलते हैं। ग्रांट स्टेट गवर्नमेंट से मिला है, ग्रांट फॉर स्टेट गवर्नमेंट। अब ना जो ग्रांट होता है ना वो दो तरीके का होता है, एक स्पेसिफिक ग्रांट, ग्रांट मतलब आप ऐसे मतलब ग्रांट डोनेशन समझ लो, एक हो सकता है आपका स्पेसिफिक डोनेशन, एक हो सकता है जनरल डोनेशन, यानी जनरल ग्रांट हो सकता है स्पेसिफिक। मैं बोलूं ग्रांट फॉर गवर्नमेंट पार्टी या ग्रांट फॉर आपका कुछ भी ऐसा स्कीम बनो, तो ग्रांट मिला है स्टेट गवर्नमेंट से। अब आपको देखना है सर इसका यूज क्या है, आप इसको यूज कहाँ करोगे। तो अगर कहीं भी क्वेश्चंस के अंदर क्लियरिटी दे रखा होगा कि इसका यूज यहाँ पे होने वाला है स्पेसिफिक पर्पस, तो, तो लाइबिलिटी में ले जाएंगे। अगर कहीं भी क्वेश्चंस में नहीं दे रखा है तब तो इनकम में ले जाओ। और आपको कंफ्यूजन अगर नहीं दे रखा हो कहीं भी चीजों को तो नोट देना पड़ेगा। जैसे यहाँ वाले सवाल में तो कुछ बताया नहीं और इधर भी मैं देख लूँ तो कुछ भी नहीं बताया, तो it may be in liability और इट मे बी इनकम, दोनों में से कुछ भी आप मान सकते हो। नोट देना पड़ेगा कि आपको ग्रांट क्या करना है। तो ये ग्रांट कहाँ जाएगा आपका, बताइए आप क्या कंसिडर करेंगे? ग्रांट फॉर गवर्नमेंट पार्टी, बताइए इनकम या फिर लाइबिलिटी। पहले मैंने क्या बोला वो समझ में आया आपको? ये डोनेशन है, अगर स्पेसिफिक नहीं दे रखा तो जर्नल है। अब जर्नल इसे मानो या ना मानो आपकी इच्छा है। अगर आप जर्नल मानते हो तो मैं तो यहां लिख के खत्म कर दूंगा ग्रांट। आप बोलते हो सर इसको एक काम करो ना, लाइबिलिटी भी हो सकता है, तो मैं लाइबिलिटी में भी लिख दूंगा, लेकिन दोनों ही कंडीशन है मैं नोट दूंगा ये ग्रांट को हम क्या कंसिडर कर रहे हैं। समझ में आ रहा है? अब कोई स्पेसिफिक पर्पस हो, क्लियरिटी नहीं मिल रहा हमें, ठीक है ना, हम क्या पता गवर्नमेंट ने किसी के लिए दिया हो। अब देखो जिसका ये काम है, मान लेते हैं इनकम एंड एक्सपेंडिचर जिसका काम है, जैसे ये कॉलेज का काम चल रहा है, मॉडर्न कॉलेज का है, तो अगर हम रियल लाइफ में अकाउंटेंट होंगे तो बुला के पूछ लेंगे इधर आ, ये ग्रांट मिला क्यों था, तो बोल देगा अरे वो नेताजी आए थे, उसने बोला था ये स्कूल का पार्क बनाएंगे इसलिए देके गए थे, तब तो हमें क्लियरिटी हो गया। अब क्वेश्चन पेपर से तो नहीं पूछ सकते ना, तो ऐसे सिचुएशन में आपको अजम्पशन मानना पड़ता है। समझ में आ रही है बात आपको? और वो जब आप नोट डाल दोगे ना तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो आपकी किताब में भी अजम्पशन माना होगा इसने। आपका ग्रांट देखिए कहाँ पुट करा आपके बुक में उसने, हाँ इनकम में नोट दिया इसके लिए कुछ नहीं दिया, आपको नोट देना है उसके लिए। समझ में आ रही है बात आपको? तो मैं ग्रांट यहां ले लेता हूं, ग्रांट गवर्नमेंट से तीस हजार रुपए, और इसके लिए नोट दूंगा we will consider general grant not any specific purpose, के grant receive from state government is treated as general grant. समझे? मैंने बोल दिया जो स्टेट गवर्नमेंट से मिला है उसे क्या मान लिया, जनरल मान लिया, स्पेसिफिक नहीं माना। ठीक है, चलिए सर इसके बाद इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी, ब्याज ही है ये तो सिंपल सी बात है, बाय इंटरेस्ट।
कितने रुपए का मिला? तीन सौ का। लेकिन सावधान, इसके ऊपर कई बार एडजस्टमेंट होता है। क्या पता यहाँ पे आपको, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी है तो यानी कहीं ना कहीं सिक्योरिटी होगा आपका एसेट्स में। अब एसेट्स में देख लेते हैं सिक्योरिटी कहाँ है। Library library investment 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 तो यही होगा आपका। और आगे देख लेंगे provide depreciation closing books of account land तो अभी पता नहीं चल रहा, हम देख लेंगे इसे अंदर लिख लेते हैं। Rent from use of hall तो सिंपल सी बात है, ये तो रेंट है नॉर्मल रेंट कितने रुपए का? हजार रुपए का, ठीक है। चलिए अब पेमेंट साइड, आप देखेंगे कि जो इस साइड आइटम था सारा का सारा कहाँ पुट हुआ है। क्या मैंने इसे एक्सपेंडिचर में लेके गया कोई भी आइटम? नहीं। तो कुछ बच्चे अगर यहाँ पढ़ते हैं तो कई बार ऐसा सवाल पूछते हैं, सर फाइन दे रखा है और रिसिप्ट साइड में एक तरीके से है तो एक्सपेंस में लिखे या इनकम में लिखे? तो उस बच्चे का सवाल ही गलत है। मैं मानता हूं फाइन दोनों चीजें हो सकती है, दिया भी जा सकता है लिया भी जा सकता है। तो आप अगर रिसिप्ट में हो तो मेक श्योर क्लियर है आपको भैया, रिसिप्ट में है तो देने वाले तो सवाल ही नहीं है, लिया ही है तो वो कहाँ जाएगा? इनकम में जाएगा। काफी बच्चे परेशान होते हैं, ये पूछते हैं सर कहाँ जाएगा, हमें समझ ही नहीं आता कि कौन सा आइटम कहाँ जाना है। तो एक माइंड के अंदर कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर लो कि भैया इधर होगा तो इधर ही जाएगा, पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगा। अब जैसे पे अलाउंसेस, अलाउंसेस क्या होता है? सैलरी वगैरह जो देते हैं ना, उसे हम अलाउंसेस भी कह देते हैं कई बार। टू पे अलाउंसेस कितने रुपए का है? सत्तर हजार पांच सौ। एडजस्टमेंट हुआ तो अंदर लिखना है, तो मैं पढ़ लेता हूँ एक बार एडजस्टमेंट ना, बार बार मन कर रहा है। कहता है कॉलेज के पास फर्नीचर है, ठीक है सर, और इकतीस मार्च सोलह को दे रहा है, यानी ओपनिंग बात कर रहा है, क्योंकि हम जो काम काज कर रहे हैं वो कब के लिए कर रहे हैं? सत्रह के लिए। तो ओपनिंग में फर्नीचर है, ओपनिंग में लैंड एंड बिल्डिंग है, ओपनिंग में बुक लाइब्रेरी है, टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट है, आउटस्टैंडिंग ट्यूशन फीस है ओपनिंग पिछले साल का, तो सर ट्यूशन फीस पिछले साल का है। Provide for the depreciation closing balance of the following assets, land and building पे और फर्नीचर पे और लाइब्रेरी बुक पे ऐसे ऐसे डिप्रिसिएशन प्रोवाइड करना है। तो बड़ी सीधी सी बात है, ये चीजें बता दी है। तो यानी ट्यूशन फीस आउटस्टैंडिंग है ओपनिंग, आपको ट्यूशन फीस टोटल कितना मिला? उनसठ हजार, जिसके अंदर के पिछला ही था बाईस सौ, भाई साहब पिछला क्या था, तो यहां से माइनस हो जाना चाहिए ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, कितने रुपए? बाईस सौ। और ये पिछला बकाया है तो हमें पिछले बैलेंस शीट के एसेट्स में भी लिखना चाहिए। मैं बीच में आ गया, एक एंट्री फिर मैं दोबारा बता दूंगा, चिंता मत करना, एक एंट्री मैं दोबारा बता दूंगा, पहले यहां तक देख लेते हैं। इसके बाद है प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन, हमने पीएफ में कंट्रीब्यूशन किया है तो टू एक्सपेंस हो जाएगा।
कितना कंट्रीब्यूशन किया है? पचपन सौ चालीस। ये क्या होता है? एम्प्लॉय को दिया जाता है। प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन क्या होता है? जो पीएफ का पैसा कटता है ना, जैसे आप कहीं नौकरी कर रहे हो तो आपको जो पैसा सैलरी मिलता है वो पूरा नहीं मिलता, उसमें से कुछ काट के मिलता है, तो वो खर्चा एम्प्लॉयर का भी माना जाता है, तो इसलिए यहाँ पे खर्चा है। आगे कहता है बुक्स ऑफ लाइब्रेरी एसेट्स होता है, बुक्स ऑफ लाइब्रेरी एसेट्स हमेशा याद रखना, जो पेमेंट साइड में जब कभी भी, हालांकि ये पेमेंट साइड एक्चुअल मुझे लग नहीं रहा, जब भी कभी पेमेंट साइड में एक्चुअल चीजें देगा एसेट्स तो वो हमेशा एसेट्स क्लोजिंग से रिलेटेड होगा, ओपनिंग से रिलेटेड कभी भी नहीं होगा। तो जैसे बुक्स इसने बोला तो मैं एसेट्स मान रहा हूं तो मैं यहां लिखूंगा बुक्स। एक तो पहले आपका लिखूंगा बुक्स और प्लस परचेज। सर बुक्स था कितना सर? बुक्स पुराने वाला बाद में देखेंगे, परचेज है, ये जितने भी चीजें ये परचेज होता है, तो परचेज कितने का गलत? छियालीस सौ का, तो यहाँ पे फोर्टी सिक्स हंड्रेड। बुक्स था ओपनिंग में कितना वो बाद में देखेंगे हम। इसके बाद आ जाते हैं, क्या कहता है sir, tele postage and telegram. Sir यहाँ पे postage and telegram opening balance, postage and stamp था ना, तो पोस्टेज का हमारे पास शुरू में भी बैलेंस था और पेमेंट इतना कर दिया हमने। एंड पोस्टेज स्टैंप यहाँ पे भी है, अच्छा ये postage stamp, postage and telegram दोनों अलग चीजें हैं ये, ठीक है। तो पोस्टेज एंड टेलीग्राम जो है वो नॉर्मल खर्चा है, तो यहाँ लिख लेते हैं टू पोस्टेज एंड टेलीग्राम सात सौ रुपए, ठीक है, ये भी हो गया। न्यूज़पेपर ये भी खर्चा है क्योंकि पेमेंट में है। न्यूज़पेपर कितने रुपए का? तीन सौ रुपए का। इसके बाद आपका लेबोरेटरी एक्सपेंस, लेबोरेटरी मतलब कॉलेज के अंदर जो एक्सपेरिमेंट साइंस वाले बच्चे करते होंगे तो वो यूज होता है ना, तो कॉलेज के अंदर का एक्सपेंस है कितने रुपए? पाँच सौ, पाँच सौ रुपए। इसके बाद देखा payment to creditor of new building, नई बिल्डिंग खरीदा है आपने, उसके लिए पेमेंट किया है सर। इसका मतलब अभी रिसेंटली आपने नई बिल्डिंग खरीदी है, आपके पास बिल्डिंग भी है, इस पे स्टार लगा देते हैं, अभी इस पे आएंगे हम थोड़ी देर में। रिपेयर एंड मेंटेनेंस तो खर्चा है नॉर्मली, टू रिपेयर कितने का है सर रिपेयर यहाँ पे? छह सौ का लिख दो। उसके बाद ऑडिट फीस, ऑडिट फीस क्या होता है? जो अकाउंटेंट होता है ना, ऑडिट फीस कितने का है? तो ऑडिट फीस क्या होता है? जो अकाउंटेंट होता है ना, वो अकाउंटेंट आता है अपने ऑडिट करवाने सब्जेक्ट को, उसको जो फी देते हैं उसे बोलते हैं ऑडिट फीस। जर्नल चार्जेस, छोटे मोटे खर्चे पाँच सौ अस्सी, टू जर्नल चार्जेस कितने रुपए?
पाँच सौ अस्सी। अब कैश इन हैंड दे रखा है तो ये कैश इन हैंड क्लोजिंग है। इसका मतलब सर ये सारी चीजें यहाँ से ना क्लोजिंग, ये मेरे पास मिसिंग है। आपके बुक में भी ऐसे दे रखा है, एक बार चेक करो, या कुछ दे रखा है, डेट दे रखा है स्पेसिफिक, ऐसे दे दिया। चलो कैश इन हैंड क्लोजिंग है तो ये बुक वालों की गलती है, पता नहीं ध्यान नहीं देते, बनाते रहते हैं, बस चला रहा है। कैश इन हैंड दे रखा है तो क्लोजिंग है, तो कैश कितने रुपए का है? बाईस हजार। चलो पोस्टेज एंड स्टैम्प क्लोजिंग है ये, जब वो क्लोजिंग है तो सारा ही मुझे लग रहा है क्लोजिंग है। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी भी क्लोजिंग होगा, I don't know क्या कर रखा है, बुक वालों का मिस्टेक है। एक बार मैं बुक दिखा दूं, मैं देख लेता हूँ, क्योंकि या तो स्पेसिफिक डेट दिया जाए या क्या दिया जाए, अभी चेक कर लेते हैं। और एक क्या है हमारा प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, पता नहीं। तो चलो एक बार पकड़ो। कुछ बच्चे इस क्वेश्चन को देख के परेशान ना हो, क्योंकि एज अ मैं काफी सारे बुक को जो करेक्ट करता हूँ तो मुझे पता है क्या गलती होनी चाहिए, गलती है इसमें। इसमें पहली मिस्टेक्स है कि ऊपर रिसिप्ट एंड पेमेंट है या क्या दिया है इसने ये नहीं बताया। Balance sheet at date modern college from the following बताना चाहिए था इस क्वेश्चन में कि भैया दे क्या रहे हो। एग्जाम में ऐसा नहीं होगा, एग्जाम में देगा। दूसरी गलती, चलो ये रिसिप्ट एंड पेमेंट है तो यहाँ पे डालो ना ओपनिंग बैलेंस और फिर लिखा हो ओपनिंग बैलेंस में ये है, बाकी चीजें ये है, और ये अगर क्लोजिंग बैलेंस है तो यहाँ क्लोजिंग बैलेंस दिखाओ, बाकी चीजें ये है। तो ये क्वेश्चंस के अंदर करेक्शन होना चाहिए ताकि बच्चों को कंफ्यूजन ना हो। अब बच्चों से मैं अगर ये क्वेश्चन करा देता हूँ तो बच्चे बोलेंगे सर हमें कैसे पता चलेगा ये क्लोजिंग है, हमें कैसा पता चलेगा जर्नल है। ये क्वेश्चन की गलती है, आपकी गलती नहीं है। आपको जो एग्जाम में मिलेगा वो प्रॉपर डेट के साथ मिलेगा, ठीक है ना। तो मैंने तो देख के देख के पता कर लिया कि भाई ये ये चीजें होंगी, तो उसके अकॉर्डिंग कर रहे हैं। पोस्टेज एंड स्टैम्प 700 क्लोजिंग, यानी ओपनिंग में भी 700 था और क्लोजिंग में भी 700 है। अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो आप ध्यान से देखो, सिंपल सी बात है, ओपनिंग में कितना था 700, पेमेंट साइड में आपने पेमेंट कितने का करा है, पेमेंट साइड में पोस्टेज का पेमेंट कितना करा है आपने, पोस्टेज पोस्टेज पेमेंट किया था ना आपने, हाँ करा तो था पेमेंट, अभी नहीं करा, करा ही नहीं ना। और क्लोजिंग में भी 700 है, तो सर कुछ भी नहीं निकला यहाँ से, कुछ भी नहीं निकला। थोड़ी क्वेश्चन की गलती है, देना चाहिए था पेमेंट, चलिए कोई बात नहीं। 700 ओपनिंग में, 700 क्लोजिंग में, मतलब जितना शुरू में था उतना ही एंड में। अगर ये क्लोजिंग गलती से 600 कह देता ना तो समझ जाते कि 700 में से छो-, 100 रुपए क्या हो चुके हैं हमारे, खर्च हो चुके हैं। ओपनिंग में कितना है? ओपनिंग में दे रखा है 200 और क्लोजिंग में 700, तो खरीदा होगा ना इसने 500 का। देखना इनकम एंड एक्सपेंडिचर में 500 दे रखा है इसने, क्या कर रखा है क्वेश्चन में भाई भगवान जाने।
वो लेबोरेटरी एक्सपेंस करके दिया पाँच।
कितना कितना? नहीं वो तो पहले से ही है।
वो तो दूसरा है।
दिखाओ दिखाओ बुक दिखाओ, क्या करा इन्होंने, पूरा नहीं कर रखा,
नहीं इसमें नहीं करा। ये ये दूसरा है, कोई और चाहिए है ही नहीं ना।
नहीं दिया वो बुक वालों की गलती है भैया।
पोस्टेज टेलीग्राम दे तो रखा है ना। वो दूसरा है।
वो टेलीग्राम है, वो स्टैम्प है, दोनों अलग चीज हो गई।
उसका पाँच सौ हाँ, टेलीग्राम पे दो सौ।
नहीं दे रखा भैया, देना चाहिए था। चलो एनीवेज, तो हम इसको अभी क्लोजिंग कंसीडर कर रहे हैं, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ क्या मान रहे हैं, क्लोजिंग मान लिया, बात खत्म। शुरू में हमारे पास इतना था पोस्टेज 200, फिर 500 खरीदा होगा, पेमेंट चला गया, कहाँ गया नहीं गया कुछ नहीं पता, छोड़ो। इसके बाद देता है आपको प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, ये तो हमारे लिए क्या है, खर्चा, तो टू प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी कितने रुपए, 700। अब कहता है इनके पास ना कुछ 31 मार्च 2016, तो हमारा 31 मार्च 2017 का काम चल रहा है, तो 31 मार्च 2016 का मतलब है ये पुराना बैलेंस है। तो पुराना बैलेंस कितना दे रखा है फर्नीचर का आपको 35,000, तो फर्नीचर का ओपनिंग यहाँ लिखेंगे, बताते जाना। और क्या दे रखा है,
लैंड एंड बिल्डिंग एक लाख साठ
लैंड एंड बिल्डिंग एक लाख
साठ हजार।
एक साठ, और
लाइब्रेरी बुक्स चौबीस चौबीस हजार।
बुक्स कितने, और
इन्वेस्टमेंट
10% इन्वेस्टमेंट, और बस
स्टैंडिंग।
आउटस्टैंडिंग ट्यूशन फ़ीस, तो वो ट्यूशन फ़ीस आउटस्टैंडिंग मैंने कर दिया था, जिसको यहाँ पे भी लिख दिया था ट्यूशन फ़ीस आउटस्टैंडिंग, और वहाँ पे भी दिखा दिया था पिछले साल का आउटस्टैंडिंग है। अब बात करते हैं, आप हमेशा याद रखिएगा जो भी फिक्स एसेट्स ओपनिंग में हमेशा क्लोजिंग में जाएगा। तो ओपनिंग में हमारा कैश छोड़ के फिक्स बोला है मैंने, फर्नीचर जाएगा, कितने रुपए, लैंड एंड बिल्डिंग जाएगा, पहले पूरा लिखते हैं, डेप लगाएँगे बाद में। बुक्स भी जाएगा, मैंने पहले लिख लिया था, देखो टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट भी जाएगा। तो क्या याद रखना है, जो भी ओपनिंग बैलेंस शीट में फिक्स एसेट्स जो बनता है वो हमेशा कहाँ ट्रांसफर होगा। इनफैक्ट फिक्स एसेट्स नहीं, कोई लोन भी लॉन्ग लंबे टर्म के लिए होगा, यहाँ लाइबिलिटी तो यहाँ भी शिफ्ट हो जाएगा, शॉर्ट टर्म वाला नहीं। अब उसने कहा भैया डेप्रीशिएशन लगाओ, और डेप्रीशिएशन लगाओ क्लोजिंग, तो क्लोजिंग तो ये हो गया ना अट्ठाईस छह सौ, इस पे लगेगा डेप। फर्नीचर पे भी कहता है डेप लगाओ, तो क्लोजिंग यही हो गया, इसी पे लगेगा। लैंड एंड बिल्डिंग में खरीदा है इसने, परचेज किया है, जिसपे मैंने मार्क कर दिया था। ये कहता है पेड टू क्रेडिटर, भैया तुम पेमेंट कर रहे हो तो मतलब बनाया होगा तुमने, तो सैंतालीस सौ रुपए यहाँ ऐड हो जाएगा। अब जो बचेगा वो है क्लोजिंग बैलेंस। और इन्वेस्टमेंट का मतलब टेन परसेंट आपका इन्वेस्टमेंट है, टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट है, दैट इज आपका टेन थाउजेंड रुपीज। अब भैया बुक बनाने वालों की गलती है, तो बुक बनाने वाले जो भी है, अब उनको जे आर मोंगा का ही बुक है, उन्हें इन्वेस्टमेंट नहीं लिखना चाहिए ना, यहाँ पे लिखना चाहिए ब्रैकेट में सिक्योरिटी है। या तो तुम जब आप सभी ये लिख रहे हैं यहाँ पे कि इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी है, तो इसे इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट लिखिए ना, तभी तो बच्चा कोऑर्डिनेट कर पाएगा। हालाँकि चलो अब कोई दिक्कत नहीं है, तो इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट देखा जाए तो हमें हजार मिलना चाहिए, राइट, दस परसेंट, लेकिन हमें मिला कितना है, सिर्फ तीन सौ, तो प्लस एक्रूड सात सौ, तो ये कितने होंगे हजार। और अगेन हम यहां लिख देंगे इंटरेस्ट एक्रूड रह गया कितने, सात सौ। अब डेप्रीशिएशन बताओ कितने परसेंटेज पे, पंद्रह परसेंट लगा लेते हैं।
बुक पे तो बीस
बुक के ऊपर बीस है, अट्ठाईस छह सौ सत्तावन बीस, और इसको माइनस करके लिख देंगे बाईस, और फर्नीचर पे कितने,
पंद्रह
तो पैंतीस हजार पे पंद्रह परसेंट, ये भी बावन बीस, नहीं ऊपर सत्तावन था, ये उनतीस बीस आ रहा है मेरे पास, तो कितने परसेंट है, पैंतीस हजार पे बावन पचास है, सही बोल रहे हो, बावन पचास है, बावन पचास माइनस उनतीस सात सौ पचास। इसके ऊपर लैंड एंड बिल्डिंग पे बीस एक साठ एक चौंसठ सात सौ वन सिक्स फोर, ये आ गया एट टू थ्री फाइव। मैं ऐसे लिख रहा हूं यहाँ फिफ्टी सिक्स फोर सिक्स फाइव। अब इसको हम टोटल कर लेंगे, पहले कैपिटल तो आए, और ये सारा डेप्रीशिएशन जो भी है ना वो सारा यहाँ दिखा देंगे हम। कहाँ दिखा देंगे? यहाँ पे टू डेप्रीशिएशन। सर किस किस पे डेप्रीशिएशन है? बुक पे है, लैंड एंड बिल्डिंग पे है, फर्नीचर पे है। बुक पे कितना था हमारा? सत्तावन सौ बीस, और ये कितना था? पचपन सौ, बावन सौ पचास, और ये कितना था? बस ये आ गया उन्नीस। ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? सारी इंफॉर्मेशन हमने पुट कर ली। अब इधर से टोटल कर लेते हैं। उनसठ हजार माइनस में बाईस, उनसठ हजार माइनस में बाईस सौ, अरे उनसठ हजार माइनस में बाईस सौ, छप्पन आठ सौ है ना, और प्लस दस हजार, नहीं एक हजार है भाई, तीस हजार, एक हजार, एक हजार, ये आ गया अंठानवे, नाइन्टी एट, माइनस कर दो यार, डेफिसिट आ रहा है कितना? एक सौ पच्चीस डेफिसिट आ रहा है भैया यहाँ। टोटल इधर का कितना है? Seven zero five double zero, पचपन सौ चालीस, सात सौ, तीन सौ, पाँच सौ, छः सौ, तीन सौ अस्सी, सात सौ, उन्नीस, दो सौ पाँच। टोटल देखिए अंठानवे नौ सौ पच्चीस, अंठानवे नौ सौ पच्चीस माइनस छप्पन आठ सौ, एक हजार, तीस हजार, एक हजार और एक हजार। क्या आ रहा है डेफिसिट? इक्यानवे पच्चीस है ना, ठीक है। अब ये इक्यानवे पच्चीस जो डेफिसिट होगा ना, वो जो भी कैपिटल फंड होगा वहां से माइनस हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस हो जाएगा। सर कैपिटल फंड क्या होगा? कैपिटल फंड आपको यहां से निकालना पड़ेगा, बीस सात सौ और इसे दो सौ ही कर देते हैं, प्लस ये आ गया बावन इक्कीस सौ। ये आंसर में आपको चेक कर लेना चाहिए। दो लाख बावन हजार एक सौ। ओपनिंग कैपिटल चेक करिए, बावन हजार एक सौ, और यहां लिखेंगे कैपिटल, ये बैलेंसिंग फिगर होगा टू फिफ्टी टू वन हंड्रेड, और ये एज इट इज यहां आ जाएगा two fifty two one hundred, ठीक है। माइनस करेंगे इक्यावन पच्चीस, जो आ गया two forty two nine seven five, और यही आ जाएगा two forty two nine seven five, और इसका भी टोटल यही आना चाहिए एग्जैक्टली। तो देख लेते हैं, बाईस, ये कैलकुलेटर भी काम नहीं कर रहा आजकल ना, कोई सही सामान दे नहीं रहा, सब सिर्फ महंगा करे जा रहे हैं। एक सौ छप्पन चार सौ पच्चीस, दस हजार, कहीं गड़बड़ है क्या, कुछ रह गया क्या? अच्छा साइंस इक्विपमेंट नहीं लिया मैंने, साइंस इक्विपमेंट ये तो मैंने बस लिख के छोड़ दिया था। चार सौ अस्सी मैच हो गया, तो आ गया टू नाइनटी नहीं two forty,
Two forty two nine seven.
two forty two nine seven five. तो ये पूरा क्वेश्चन था। मैं मानता हूँ इस क्वेश्चन के अंदर काफी सारी गलतियां हैं, लेकिन किताब का क्वेश्चन था इसलिए मैंने करवा दिया आपको। तो आने वाले दो क्वेश्चंस में थोड़ा सा, कल तो मैं आपका लूंगा किसका क्लास, जो बोल रहे थे लीज का, तो बाकी ये दो क्वेश्चंस है ना आपको ट्राई के लिए दे रहे हैं, दो क्वेश्चन आपकी किताब का ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन बाकी पीडीएफ शेयर कर दूंगा, उससे आप कर लेंगे। क्लियर? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay bye.